पहला प्रश्न है कि बौद्ध संघ में भिक्षुणी के रूप में स्त्रियों को प्रवेश की अनुमति बुद्ध द्वारा दी गई थी। पहला ऑप्शन है श्रावस्ती में, दूसरा है वैशाली में, तीसरा है राजगृह, चौथा ऑप्शन है कुशीनगर। तो सही उत्तर इसका क्या होगा? सही उत्तर है वैशाली में प्रवेश की अनुमति दी थी बुद्ध ने बौद्ध संघ में स्त्रियों को। तो कुछ इसमें व्याख्या देख लेते हैं। अपने प्रिय शिष्य आनंद के कहने पर बुद्ध ने वैशाली में स्त्रियों को बौद्ध संघ में प्रवेश की अनुमति दी थी। महाप्रजापति गौतमी बौद्ध संघ में शामिल होने वाली प्रथम भिक्षुणी थी। अगला प्रश्न है, सही युग्म को चुनना है तो एलोरा, कंदराय, शक, महाबलीपुरम, राष्ट्रकूट, मीनाक्षी मंदिर, पल्लव, खजुराहो, चंदेल। तो सही इसमें क्या हो जाएगा? सही उत्तर आप देखेंगे तो इसका होगा, सही उत्तर आपका होगा खजुराहो, चंदेल। ये जो है सुमेलित है, जबकि अन्य जो है वो सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है कि बुद्ध का किसके सिक्कों पर अंकन हुआ है? पहला ऑप्शन है विम कडफिसस, दूसरा है कनिष्क, तीसरा है नैपान, चौथा है गुप्त। सही उत्तर इसमें क्या होगा? सही उत्तर होगा कनिष्क के सिक्कों में बुद्ध का अंकन हुआ है। कुषाण शासक कनिष्क के सिक्कों में पर बुद्ध का अंकन मिलता है। अगला प्रश्न है कि ऋग्वेद में निम्नांकित किन नदियों का उल्लेख अफगानिस्तान के साथ आर्यों के संबंध का सूचक है? पहला ऑप्शन है अस्कनी, दूसरा है परुष्णी, तीसरा है कुब्बा कुर्मु और चौथा है विपाशा शतुद्री। तो सही उत्तर इसका क्या होगा? सही उत्तर है कुभा। व्याख्या देख लेते हैं तो कुभा जो है काबुल, करमु, कुर्रम और गोमती, गोमल, स्वालु, स्वात जो कि ऋग्वेद में उल्लिखित नदियां हैं, अफगानिस्तान में बहती थीं। ऋग्वेद में इन नदियों के उल्लेख से आर्यों के अफगानिस्तान के साथ संबंध होना परिलक्षित होता है। अगला प्रश्न है कि प्राचीन श्रावस्ती का नगर विन्यास किस आकृति का है? पहला ऑप्शन है वृत्ताकार, दूसरा ऑप्शन है अर्धचंद्राकार, तीसरा है त्रिभुजाकार, चौथा है आयताकार। सही उत्तर क्या होगा? अर्धचंद्राकार। तो उत्खनन से मिली जानकारी से हमें पता चलता है कि प्राचीन श्रावस्ती नगर जो है वर्तमान में गोंडा के पास का विन्यास जो है अर्धचंद्राकार था। अगला प्रश्न है कि यापनी किसका एक संप्रदाय था? पहला ऑप्शन है बौद्ध धर्म का, दूसरा है जैन धर्म का, तीसरा ऑप्शन है शैव धर्म का, चौथा है वैष्णव धर्म का। सही उत्तर क्या होगा? जैन धर्म का जो है एक संप्रदाय था यापनी। यापनी जैन धर्म का एक श्वेतांबर मान्यताओं का पालन करने वाला एक संप्रदाय था। अगला प्रश्न है कि प्रथम गुप्त शासक जिसने परम भागवत की उपाधि धारण की थी वह था, कौन था जिसने परम भागवत की उपाधि धारण की? पहला ऑप्शन है चंद्रगुप्त प्रथम, दूसरा है समुद्रगुप्त, तीसरा ऑप्शन है चंद्रगुप्त द्वितीय, चौथा ऑप्शन है श्रीगुप्त। सही उत्तर क्या होगा? चंद्रगुप्त द्वितीय था जिसने परम भागवत की उपाधि धारण की थी। व्याख्या देख लेते हैं। कुछ महान गुप्त सम्राट चंद्रगुप्त द्वितीय ने परम भागवत की उपाधि धारण की थी। इसने विष्णुपद पर्वत विष्णुध्वज की स्थापना भी करवाई थी। वैष्णव धर्म गुप्त शासकों का व्यक्तिगत धर्म था। चंद्रगुप्त द्वितीय तथा समुद्रगुप्त द्वारा जारी किए गए सिक्कों पर विष्णु के वाहन गरुड़ की आकृति खुदी मिली है। इसके अतिरिक्त वैष्णव धर्म के कुछ अन्य चिन्ह जैसे शंख, चक्र, गदा, पद्म, लक्ष्मी का अंकन भी गुप्तकालीन सिक्कों पर मिलता है। गुप्तकालीन महत्वपूर्ण अभिलेखों में स्कंदगुप्त का जूनागढ़ तथा बुद्धगुप्त का रूरण अभिलेख विष्णु स्तुति से ही प्रारंभ है। चक्रपालित नाम के गुप्तकालीन कर्मचारी ने विष्णु के एक मंदिर का भी निर्माण करवाया था। अगला प्रश्न देखते हैं, प्राचीन भारत के साहित्यिक इतिहास में पाणिनि और पतंजलि ख्याति प्राप्त नाम है, ये किस राजवंश के समय फले फूले थे? पहला ऑप्शन है पुष्यभूति, दूसरा है ऑप्शन कुषाण, तीसरा है शुंग, चौथा ऑप्शन है गुप्त। सही उत्तर क्या होगा? शुंग काल के समय जो थे वो पाणिनि और पतंजलि जाने जाते हैं। पतंजलि का काल शुंग राजवंश का था। यद्यपि पाणिनि को छठा छठी ईसा पूर्व में का माना जाता है, लेकिन उनको भी शुंग काल से संबंध मान लिया जाता है। पाणिनि की कृति जो है अष्टाध्यायी पर पतंजलि ने महाभाष्य का टीका लिखी है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि महान जैन विद्वान हेमचंद्र किसकी सभा को अलंकृत करते थे? पहला ऑप्शन है अमोघ वर्ष, दूसरा है कुमारपाल, तीसरी ऑप्शन है जयसिंह सिद्धराज, चौथा ऑप्शन है विद्याधर। सही उत्तर क्या होगा? जयसिंह सिद्धराज के समय में जो थे वो हेमचंद्र थे। यद्यपि हेमचंद्र ने कुमारपाल एवं जयसिंह सिद्धराज दोनों की सभा को सुशोभित किया था, लेकिन उनको प्रमुखता जो है जयसिंह सिद्धराज के काल में ही मिल पाई थी। हेमचंद्र सूरी भारतीय जैन विद्वान थे, वह अच्छे दार्शनिक, व्याकरणविद, इतिहासकार भी थे। हेमचंद्र का जन्म गुजरात राज्य में हुआ था। सिद्धराज जयसिंह प्रथम के शासनकाल में हेमचंद्र को प्रसिद्धि प्राप्त हुई। सिद्धराज जयसिंह के उत्तराधिकारी कुमारपाल के वह सलाहकार थे। कुमारपाल हेमचंद्र को अपना आध्यात्मिक गुरु मानता था। अगला प्रश्न देखते हैं कि कोपनहेगन संग्रहालय की सामग्री से पाषाण, कांस्य, लौह युग का त्रियुगी विभाजन किया था। पहला ऑप्शन है थॉमसन ने, दूसरा है लुब्बाक ने, तीसरा टेलर ने, चौथा ऑप्शन है चाइल्ड ने। किसने किया था? सही उत्तर होगा थॉमसन ने किया था। ठीक है, सही उत्तर हो जाएगा थॉमसन। तो डेनमार्क के कोपनहेगन संग्रहालय में की सामग्री के आधार पर पाषाण, कांस्य और लौह युग का तीन स्तरीय विभाजन जो था 1820 ईस्वी में पुरातात्विक थे जे थॉमसन, उन्होंने किया था। अगला प्रश्न है कि गीत गोविंद के रचयिता कौन थे, कौन था? पहला ऑप्शन है धोई, दूसरा है गोविंदाचार्य, तीसरा है जयदेव, चौथा ऑप्शन है लक्ष्मण सेन। सही उत्तर क्या होगा? जयदेव जो हैं ये गीत गोविंद के रचयिता हैं। व्याख्या देख लेते हैं। कुछ बंगाल के शासक लक्ष्मण सेन के दरबारी कवि जयदेव ने गीत गोविंद की रचना की। यह काव्य राधा कृष्ण के प्रणय पर आधारित है। ये बारहवीं सदी का महान संस्कृत कवि था जो बंगाल के सेन शासक लक्ष्मण सेन का समकालीन था। इन्होंने पहले संन्यास ले लिया था, किंतु पद्मावती नामक स्त्री से प्रेम होने के कारण ये पुराना संसार में लौटे और इन्होंने विवाह कर लिया। उन्होंने कृष्ण की भक्ति में अनेक गीतों की रचना की। उनका अमर ग्रंथ गीत गोविंद है, जिसमें उन्होंने राधा कृष्ण की भक्ति में अनेक गीत लिखे। यह ग्रंथ संगीत प्रधान है।
अगला प्रश्न देखते हैं, मुगल सम्राट औरंगज़ेब का कौन सा वाद्य यंत्र बजाता था? पहला ऑप्शन है सितार, दूसरा है पखावज, तीसरा है वीणा, चौथा है ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो औरंगज़ेब जो था वो कौन सा वाद्य यंत्र बजाता था? वो वीणा बजाना जानता था। सही उत्तर क्या हो जाएगा? वीणा। औरंगज़ेब वीणा वादन करता था। ये निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? पहला ऑप्शन है बाबर खानवा का युद्ध, दूसरा है हुमायूं जो था वो चौसा का युद्ध, तीसरा है कि अकबर हल्दी घाटी का युद्ध, चौथा ऑप्शन है जहांगीर बल्ख का युद्ध। बताना है कौन सा सुमेलित नहीं है, तो कौन सा सुमेलित नहीं होगा? जहांगीर ने बल्ख का युद्ध नहीं किया था, जबकि बाबर का हुमायूं युद्ध, बाबर ने खानवा का युद्ध लड़ा, ये सही है। हुमायूं का चौसा युद्ध था, ये भी सही है। अकबर ने हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा था, ये भी सही है। जहांगीर का बल्ख युद्ध नहीं था, बल्कि बल्ख का युद्ध जो था 1646 ईस्वी में शाहजहां के शासनकाल में हुआ था। अगला प्रश्न है, सूची एक को सूची दो से मिलान करना है, तो सूची एक में स्मारक दिए हुए हैं, सूची दो में निर्माता दिए हैं। तो बताना है कि किस स्मारक का निर्माण किस निर्माता ने करवाया। तो इसका मिलान करेंगे तो देखेंगे कि अलाई दरवाजे का दिल्ली का निर्माण जो कराया था ये अलाउद्दीन खिलजी ने कराया था। बुलंद दरवाज़ा फतेहपुर सीकरी का निर्माण अकबर ने करवाया था। मोती मस्जिद आगरा का निर्माण शाहजहां ने करवाया था और मोती मस्जिद जो दिल्ली की थी उसका निर्माण औरंगजेब ने कराया था। तो आगरा की जो है वो शाहजहां ने बनवाई थी और दिल्ली वाली औरंगजेब ने बनवाई थी। तो इस प्रकार एक दो तीन चार सही हो जाएगा, ठीक है, तो ये आपका सही हो जाएगा मिलान। फिर से एक बार मिलान देख लेते हैं। अलाई दरवाज़ा दिल्ली का जो था ये अलाउद्दीन खिलजी ने बनवाया। बुलंद दरवाज़ा जो फतेहपुर सीकरी का वाला है अकबर द्वारा बनाया गया। मोती मस्जिद जो आगरा की थी वो शाहजहां द्वारा बनाई बनवाई गई। मोती मस्जिद जो दिल्ली की है ये बनवाई औरंगजेब ने। अगला प्रश्न है कि अगला प्रश्न है कि भारत के किस मध्यकालीन शासक ने इक्ता व्यवस्था प्रारंभ की थी? पहला ऑप्शन है इल्तुतमिश, दूसरा है बलबन, तीसरा ऑप्शन है अलाउद्दीन खिलजी, चौथा ऑप्शन है उक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर क्या होगा? इक्ता व्यवस्था का प्रारंभ किया था इल्तुतमिश ने किया था। व्याख्या देख लेते हैं कुछ। इक्ता व्यवस्था को व्यवस्थित ढंग से भारत में प्रचलित करने का श्रेय जो है इल्तुतमिश को प्राप्त है। यद्यपि भारत में इक्ताओं का वितरण मोहम्मद गौरी ने शुरू की कर दिया था। कुतुबुद्दीन ऐबक प्रथम इक्तादार था। यह एक अरबी शब्द है। इक्तादारी व्यवस्था का कार्यकाल अधिकतम तीन वर्ष का होता था। इसकी परिभाषा तुसी की सियासतनामा में दी गई है। मोहम्मद गौरी की विजय के शीघ्र बाद उत्तर भारत में इक्ता व्यवस्था स्थापित की गई थी। मोहम्मद गौरी ने सर्वप्रथम कुतुबुद्दीन ऐबक को झांसी में इक्ता प्रदान किया था। इल्तुतमिश ने इक्ता को दिल्ली सल्तनत के व्यवस्थित ढांचा प्रदान किया था। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि आबू का जैन मंदिर किससे बना है? पहला ऑप्शन है बलुआ पत्थर से, दूसरा है चूना पत्थर से, तीसरा है ग्रेनाइट, चौथा ऑप्शन है संगमरमर। तो आबू का जो जैन मंदिर है बना हुआ है संगमरमर का बना हुआ है, ठीक है। तो सही उत्तर क्या होगा? संगमरमर। आबू का दिलवाड़ा का जैन मंदिर संगमरमर का बना है। इसका निर्माण गुजरात के चालुक्य वंशी सोलंकी शासक भीमदेव प्रथम ने के जो सामंत था उस विमल उसने कराया था।
अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित है? पहला ऑप्शन है खुलदाबाद से शेख सलीम चिश्ती का मकबरा, दूसरा है फतेहपुर सीकरी एतमादुल्ला का मकबरा, तीसरा है आगरा औरंगजेब का मकबरा, चौथा है दिल्ली अब्दुल रहीम खान खाना का मकबरा। तो इसमें आपका देखेंगे तो जो सही सुमेलित है वो दिल्ली में जो है वो अब्दुल रहीम खार खान खान खाना का जो मकबरा है वो स्थित है, जबकि अन्य सुमेलित नहीं है। अन्य को देख लेते हैं तो खुलदाबाद में जो है वो कौन सा है? औरंगजेब का मकबरा है। फतेहपुर सीकरी में शेख सलीम चिश्ती का मकबरा है। आगरा में जो है एतमादुल्ला का मकबरा है और दिल्ली में अब्दुल रहीम खान खाना का मकबरा है। तो सही सुमेलन जो है वो ये है। अगला प्रश्न है कि चित्तौड़ का कीर्ति स्तंभ किसने बनवाया था? पहला ऑप्शन है राणा सांगा, दूसरा है राणा कुंभा, तीसरा ऑप्शन है राणा प्रताप, चौथा ऑप्शन है राणा उदय सिंह। ठीक है, तो सही उत्तर इसका क्या होगा? राणा कुंभा द्वारा बनवाया गया था चित्तौड़ का कीर्ति स्तंभ। ठीक है, अगला इसकी थोड़ी सी व्याख्या देख लेते हैं। सिसोदिया वंश के दो शासक थे राणा कुंभा, 1433 से 1473 तक रहे, ने मालवा के शासक को परास्त कर चित्तौड़ पर में कीर्ति स्तंभ की स्थापना कराई थी। अगला प्रश्न देखेंगे तो अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन शासक पृथ्वीराज चौहान के नाम से प्रसिद्ध था? पहला ऑप्शन है पृथ्वीराज प्रथम, दूसरा है पृथ्वीराज द्वितीय, तीसरा है पृथ्वीराज तृतीय, चौथा है इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर इसका क्या होगा? पृथ्वीराज तृतीय जो थे ये पृथ्वीराज चौहान के भी नाम से जाने जाते थे। व्याख्या देखते हैं तो अजमेर का शासक पृथ्वीराज तृतीय जो था ग्यारह सौ सतहत्तर से ग्यारह सौ बयानवे ईस्वी तक गद्दी पर रहा। इसने ही पृथ्वीराज चौहान के नाम से इतिहास प्रसिद्ध है। ग्यारह सौ बयानवे में जब तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ तो मोहम्मद गौरी से पराजित हो गए थे। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने असहयोग आंदोलन को समर्थन दिया परंतु इसके परिणाम नहीं देख सके? पहला ऑप्शन है बाल गंगाधर तिलक, दूसरा ऑप्शन है लाला लाजपत राय, तीसरा ऑप्शन है मोतीलाल नेहरू, चौथा ऑप्शन है चितरंजन दास। सही उत्तर क्या होगा? बाल गंगाधर तिलक जो थे यह असहयोग आंदोलन में इन्होंने समर्थन दिया लेकिन ये परिणाम नहीं देख पाए, इनकी मृत्यु हो गई थी। तो बाल गंगाधर तिलक जिन्होंने असहयोग आंदोलन के स्वरूप को निर्धारित करने में अहम भूमिका निभाई, इनकी मृत्यु असहयोग आंदोलन के प्रथम दिन 1 अगस्त 1920 को ही हो गई। असहयोग आंदोलन 1922 ईस्वी तक चलता चला था। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस एक आंदोलन के साथ अरुणा आसफ अली जुड़ी थी? पहला ऑप्शन है खिलाफत आंदोलन, दूसरा है सहयोग आंदोलन, तीसरा ऑप्शन है सविनय अवज्ञा आंदोलन, चौथा ऑप्शन है भारत छोड़ो आंदोलन। तो अरुणा आसफ अली जो जुड़ी थी ये जुड़ी थी भारत छोड़ो आंदोलन से जुड़ी हुई थी। व्याख्या देख लेते हैं। भारत छोड़ो आंदोलन से 1942 के दौरान कांग्रेस के सभी बड़े नेताओं की गिरफ्तारी के बाद भूमिगत रहकर अरुणा आसिफ अली ने आंदोलन को संचालित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। अगला प्रश्न है कि भारतीय भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन का सरकारी इतिहासकार था। पहला ऑप्शन है आरसी मजूमदार, दूसरा है ताराचंद, तीसरा ऑप्शन है वी डी सावरकर, चौथा ऑप्शन है एस एन सेन। सही उत्तर क्या है? एस एन सेन जो थे ये भारतीय स्वाधीनता आंदोलन के सरकारी इतिहासकार थे।
वर्ष अठारह सौ सत्तावन में प्रकाशित 1857 भारतीय स्वाधीनता आंदोलन की सरकारी पुस्तक है, जिसके लेखक थे एस एन सेन। ठीक है, लेखक क्या क्या नाम था? एस एन सेन। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन होम रूल आंदोलन से नहीं जुड़ा था? पहला ऑप्शन है सी आर दास, दूसरा है एस सुब्रमण्यम अय्यर, तीसरा ऑप्शन है एनी बेसेंट, चौथा ऑप्शन है बीजी तिलक। सही उत्तर क्या होगा? सी आर दास जो थे ये होम रूल आंदोलन से नहीं जुड़े थे, जबकि एनी बेसेंट, तिलक और सुब्रमण्यम अय्यर जुड़े हुए थे। कुछ व्याख्या देख लेते हैं। सी आर दास जो थे होम रूल आंदोलन से नहीं जुड़े थे। 1923 ईस्वी में मोतीलाल नेहरू के साथ मिलकर इन्होंने अपने तत्कालीन चुनाव में भागीदारी करने के लिए एक अलग पार्टी की स्थापना की थी। स्वदेशी आंदोलन 1916 ईस्वी में तिलक और एनी बेसेंट द्वारा शुरू किए गए थे। सुब्रमण्यम अय्यर जो थे मद्रास में एनी बेसेंट की होम रूल लीग के अध्यक्ष थे। अगला प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित निम्नलिखित घटनाओं को पढ़िए और नीचे दिए गए कूट से घटनाओं का सही कालानुक्रम का पता कीजिए। तो कौन सी घटना किस काल में हुई, क्रम में हुई, ये बताना है। तो काल क्रमानुसार देखें तो कैबिनेट क्रिप्स मिशन जो था ये आपका 1942 में आया। फिर कैबिनेट मिशन प्लान जो था ये आपका 1946 में आया। फिर भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में हुआ और वेवेल ऑफर 1945 में आया। ठीक है, तो अब इसमें जो है आपका सही उत्तर क्या होगा? तो इस ये मार्च में हुआ था। ठीक है, तो क्रिप्स मिशन मार्च 1942 में आया, तो भारत छोड़ो आंदोलन अगस्त था। तो इसमें सही उत्तर क्या होगा? पहला होगा ए, फिर होगा सी, इसके बाद आएगा बी, फिर अंत में आएगा डी। व्याख्या देख लेते हैं तो आपका क्रिप्स मिशन जो था ये मार्च 1942 में आया था। कैबिनेट मिशन प्लान जो था मई 1946 में हुआ। भारत छोड़ो आंदोलन अगस्त 1942 से शुरू हुआ। वेवेल ऑफर जो था ये आपका जून 1945 में आया। अगला प्रश्न देखते हैं। नीचे कथन एक और कारण दिए हुए हैं। कथन और कारण का प्रश्न है। कथन है कि कांग्रेस ने साइमन आयोग का बहिष्कार किया था। कारण है कि साइमन आयोग में एक भी सदस्य भारतीय नहीं था। तो बात देखिए दोनों सही है, कथन भी सही है और कारण भी सही है, और कथन जो है वो कारण जो है कथन की सही व्याख्या भी कर रहा है, इसलिए सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर ए होगा कि कथन और कारण दोनों सही है और कारण कथन की सही व्याख्या भी कर रहा है। व्याख्या देख लेते हैं। 1927 में गठित साइमन कमीशन में सात सदस्यों में से एक भी भारतीय नहीं था। इस आयोग को भारत में शासन संबंधी सुधार की संस्तुति करनी थी। आयोग में एक भी भारतीय सदस्य का न होना इसके बहिष्कार का मुख्य कारण था। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने कहा था विदेशी वस्त्रों की बर्बादी ही उनके साथ सर्वोत्तम व्यवहार है? पहला ऑप्शन है रविंद्रनाथ टैगोर, दूसरा है महात्मा गांधी, तीसरा ऑप्शन है चितरंजन दास, चौथा ऑप्शन है सुभाष चंद्र बोस। सही उत्तर क्या होगा? महात्मा गांधी ने कहा था कि विदेशी वस्तुओं की बर्बादी उनके साथ सर्वोत्तम व्यवहार है।
ठीक है, तो महात्मा गांधी ने विदेशी वस्तुओं को नष्ट करने को राष्ट्र के आत्मसम्मान से जोड़ते हुए कहा था कि विदेशी वस्तुओं की बर्बादी ही उनके साथ सर्वोत्तम व्यवहार है। अगला प्रश्न है कि महात्मा गांधी धरसना नामक गोदाम पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं के धावे के समय कहाँ थे? पहला ऑप्शन है यरवदा जेल, दूसरा है साबरमती जेल, तीसरा ऑप्शन है आगा खां पैलेस पूना में, चौथा ऑप्शन है अहमदनगर फोर्ट जेल में। सही उत्तर क्या होगा? यरवदा जेल में थे उस वक्त महात्मा गांधी जब धरसना नामक गोदाम पर हमला हुआ था। तो इसकी व्याख्या देखते हैं। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी जी को गिरफ्तार करके यरवदा जेल भेज दिया गया। इसी दौरान हुए धरसना नामक गोदाम पर धावे का नेतृत्व सरोजनी नायडू ने किया था। अगला प्रश्न है कि कृषक विद्रोहों दिए गए हैं, उनको बताना है, उनको मिलान करना है। तो देखेंगे कि कुकी विद्रोह जो था ये आपका हुआ था त्रिपुरा के क्षेत्र में, कूका विद्रोह जो था ये पंजाब के क्षेत्र में हुआ, फिर पावना कृषक विद्रोह जो था ये आपका हुआ बंगाल में, और जो बिरसा मुंडा विद्रोह था ये उस वक्त के बिहार में हुआ था। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? चार एक दो तीन। ठीक है, तो डी सही होगा। एक बार फिर से हम मिलान देख लेते हैं। तो कुकी विद्रोह जो था ये त्रिपुरा में हुआ, कूका विद्रोह जो है पंजाब में हुआ, पावना कृषक विद्रोह बंगाल में हुआ और बिरसा मुंडा विद्रोह बिहार में हुआ था। अगला प्रश्न है कि सूची एक को सूची दो से मिलान करना है और सूची एक को सूची दो से मिलान करना है। एक तरफ जो है क्षेत्र दिए हैं, दूसरी तरफ अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व करने वाले लोगों का नाम दिया है, कौन से क्षेत्र में कौन किसने नेतृत्व किया था। तो मिलान करेंगे तो झांसी में जो है वो रानी लक्ष्मीबाई ने विद्रोह किया था। लखनऊ में आप देखेंगे तो बेगम हजरत महल ने कमान संभाली, कानपुर में आपका संभाला था अजीमुल्लाह ने, और फैजाबाद में विद्रोह किया था मौलवी अहमद शाह। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा चार तीन दो एक। एक बार मिलान देख लेते हैं तो रानी लक्ष्मीबाई ने झांसी में विद्रोह किया था, बेगम हजरत महल लखनऊ में किया था, अजीमुल्ला शाह अजीमुल्ला खां जो थे ये आपके कानपुर से संबंधित हैं, मौलवी अहमद शाह फैजाबाद से जुड़े हैं। अगला प्रश्न देखते हैं कि निम्न घटनाओं को कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए, उत्तर दिए गए कूट साहित्य चुनिए। तो काल के हिसाब से बताना है तो अंतिम सरकार गठन, कैबिनेट मिशन का पहुंचना, मुस्लिम लीग द्वारा सीधी कार्रवाई प्रारंभ करना, फिर है कि जिन्ना द्वारा शिमला कॉन्फ्रेंस का विध्वंस करना। तो इसमें आप देखेंगे कि सबसे पहले जो है जिन्ना द्वारा जो शिमला कॉन्फ्रेंस का विध्वंस करना ये आएगा, उसके बाद आपका होगा कैबिनेट मिशन का पहुंचा था, दूसरे नंबर फिर आएगा आपका मुस्लिम लीग द्वारा सीधी कार्रवाई तीसरे नंबर पे, उसके बाद आपका अंतिम सरकार का गठन आएगा। तो इस प्रकार ये सही हो जाएगा, सही उत्तर होगा। एक बार मिलान देख लेते हैं हम, तो व्याख्या देखते हैं तो अंतरिम सरकार का गठन जो था 24 अगस्त 1946 को हुआ था। कैबिनेट मिशन भारत का पहुंचना जो था ये 24 मार्च 1946 को हुआ। मुस्लिम लीग द्वारा सीधी कार्रवाई प्रारंभ की गई थी 16 अगस्त 1946 को। जिन्ना द्वारा शिमला कॉन्फ्रेंस का जो विध्वंस किया गया था वो 14 जुलाई 1945 को किया गया था।
अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस आंदोलन में महात्मा गांधी ने पहली बार भूख हड़ताल का प्रयोग हथियार के रूप में किया था? पहला ऑप्शन है सहयोग आंदोलन, दूसरा है रॉलेट सत्याग्रह, तीसरा है अहमदाबाद की हड़ताल, चौथा ऑप्शन है बारदोली सत्याग्रह। सही उत्तर क्या होगा? अहमदाबाद की हड़ताल का जो में पहली बार भूख हड़ताल महात्मा गांधी ने की थी। राजनीतिक हथियार के रूप में पहली बार भूख हड़ताल का प्रयोग गांधी जी ने 1918 ईस्वी में अहमदाबाद मिल मजदूर की हड़ताल के दौरान किया था। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित संगठनों में से किसने शुद्धि आंदोलन का समर्थन किया था? पहला ऑप्शन है आर्य समाज, दूसरा है ब्रह्म समाज, तीसरा ऑप्शन है देव समाज, चौथा ऑप्शन है प्रार्थना समाज। सही उत्तर क्या होगा? सही उत्तर होगा आर्य समाज ने किया था शुद्धि आंदोलन का समर्थन। आर्य समाज ने धर्म परिवर्तित हिंदुओं को हिंदू धर्म की वापसी हेतु शुद्धि धर्म आंदोलन का समर्थन किया था। आर्य समाज की स्थापना अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में दयानंद सरस्वती द्वारा मुंबई में की गई थी। अगला प्रश्न है कि स्थानीय शासन व्यवस्था को किस वायसराय के समय में प्रोत्साहन मिला? पहला ऑप्शन है लॉर्ड मेयो, दूसरा है लॉर्ड रिपन, तीसरा ऑप्शन है लॉर्ड डफरिन, चौथा है लॉर्ड कर्जन। सही उत्तर क्या होगा? लॉर्ड रिपन के समय में स्थानीय शासन को प्रोत्साहन मिला। थोड़ी सी व्याख्या देख लेते हैं। लॉर्ड रिपन के शासनकाल में स्थानीय सुशासन को प्रोत्साहन मिला, यद्यपि इसकी अल्प मात्रा में शुरुआत लॉर्ड मेयो के शासनकाल में ही हो गई थी। रिपन के प्रांतीय रिपन ने प्रांतीय आर्थिक उत्तरदायित्व को बढ़ाया तथा स्थानीय स्वायत्त शासन व्यवस्था को प्रोत्साहन भी दिया। अगला प्रश्न है कि मंगल पांडे कहाँ के विप्लव से जुड़े हैं? पहला ऑप्शन है बैरकपुर, दूसरा है मेरठ, तीसरा है दिल्ली, चौथा है इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर क्या होगा? बैरकपुर से जुड़े हुए हैं मंगल पांडे। इसमें थोड़ी सी व्याख्या देख लेते हैं। 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को 34 इन्फेंट्री बटालियन के मंगल पांडे ने बैरकपुर छावनी में चर्बी युक्त कारतूस के मुद्दे पर विद्रोह कर दिया था। अगला प्रश्न है कि इंडिया डिवाइडेड पुस्तक के लेखक थे। पहला ऑप्शन है मौलाना अब्दुल कलाम आजाद, दूसरा है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, तीसरा ऑप्शन है राजेंद्र देव, चौथा ऑप्शन है आसफ अली। तो सही उत्तर इसका क्या होगा? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो थे इंडिया डिवाइडेड पुस्तक के लेखक थे। अगला प्रश्न है कि सूची एक को सूची दो से मिलान करना है। एक तरफ लेखक दिए हैं, दूसरी तरफ कृतियां दी हैं, तो इसमें मिलान करेंगे तो बंकिम चंद्र चटर्जी की आप कृति देखेंगे, इनमें से जो है वो आनंद मठ है। माइकल मधुसूदन दास की जो कृति है वो है कैप्टिव लेडी। रविन्द्रनाथ टैगोर की कृति है गोरा और सरोजिनी नायडू की है द ब्रोकन विंग, यानी कि एक दो तीन चार सभी सुमेलित हैं। व्याख्या देख लेते हैं तो एक बार मिलान देख लेते हैं। तो बंकिम चंद्र चटर्जी ने जो लिखी थी आनंद मठ, माइकल मधुसूदन दास ने कैप्टिव लेडी, रविन्द्रनाथ टैगोर की है रचना गौरा और सरोजनी नायडू की है द ब्रोकिंग विन। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस एक राज्य में सुइल नदी परियोजना स्थित है? पहला ऑप्शन है उत्तराखंड, दूसरा है हरियाणा, तीसरा ऑप्शन है पंजाब, चौथा ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश। सही उत्तर क्या है? सही उत्तर होगा हिमाचल प्रदेश में स्थित है सुइल नदी परियोजना।
अगला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है। कथन है कि दामोदर घाटी कॉरपोरेशन के विकास के पूर्व दामोदर नदी पश्चिम बंगाल में दुख की नदी मानी जाती थी। कारण है कि दामोदर अपने ऊपरी भाग में तीव्रता से प्रवाहित होती है तथा निचले भाग में इसका बहाव बहुत धीमा हो जाता है। तो आप देखेंगे कि कथन और कारण में आपके कथन भी सही है और कारण भी सही है और आपका कारण जो है कथन की सही व्याख्या भी कर रहा है। तो उत्तर इसमें क्या हो जाएगा? उत्तर जो है वो ए हो जाएगा, यानी कि कथन और कारण दोनों सही हैं और कारण कथन की सही व्याख्या है। अगला प्रश्न है कि जंगली गधों का अभ्यारण्य कहाँ है? पहला ऑप्शन है यूपी में, दूसरा है असम में, तीसरा है गुजरात में, चौथा ऑप्शन है राजस्थान में। तो ये जो है आपका गुजरात में स्थित है अभ्यारण्य। जंगली गधों से संबंधित जंगली गधों का अभ्यारण्य गुजरात राज्य में कच्छ के रण में स्थित है। भारत का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य है जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में हुई थी। अगला प्रश्न है कि झूमिंग करते हैं, तो झूमिंग जानते हैं आप कि ये कृषि होती है, तो आपको बताना है कि कौन सी जनजाति ऐसा करती है। पहला ऑप्शन है भोटिया, दूसरा है खासी, तीसरा है संथाल, चौथा है टोडा। सही उत्तर क्या होगा? सही उत्तर होगा खासी जो है, जो मेघालय राज्य में पाई जाती है, जनजाति झूमिंग कृषि करती है। तो उत्तर पूर्वी राज्य मेघालय में निवास करने वाली खासी जनजाति झूमिंग खेती करती है। झूमिंग खेती एक प्रकार की स्थानांतरित खेती होती है जिसमें फसल काटने के बाद खेती में आग लगा दी जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि यदि अरुणाचल प्रदेश में तिरप में सूर्योदय पाँच बजे प्रातः पर होता है तो गुजरात के कांडला में सूर्योदय किस समय पर होगा? इंडियन स्टैंडर्ड टाइम पर होगा। तो पहला आपका ऑप्शन है कि लगभग साढ़े पाँच बजे प्रातः, दूसरा ऑप्शन है लगभग छः बजे, और तीसरा ऑप्शन है लगभग सात बजे, चौथा ऑप्शन है लगभग साढ़े सात बजे। तो आप जानते हैं कि अरुणाचल प्रदेश और गुजरात दोनों एक दूसरे के छोर पे, भारत के एक दूसरे छोर पे हैं। तो इसमें और इसमें जो है समय अंतराल में लगभग दो घंटे का अंतर है। तो अगर जो अरुणाचल प्रदेश में पाँच बजे अगर सूर्योदय होगा तो गुजरात के कांडला में लगभग दो घंटे बाद लगभग सात बजे प्रातः सूर्योदय होगा। अगला प्रश्न अगला प्रश्न देखते हैं कि निम्न में से कौन नदी रिफ्ट घाटी से होकर बहती है। पहला ऑप्शन है गंगा, दूसरा है ब्रह्मपुत्र, तीसरा ऑप्शन है नर्मदा, चौथा है कृष्णा। सही उत्तर क्या है? रिफ्ट घाटी में बहने वाली नदी कौन सी है? नर्मदा। अगला प्रश्न है कि किस मृदा को कम सिंचाई की आवश्यकता होती है क्योंकि वह मृदा नमी को रोक रखती है। पहला ऑप्शन है जलोढ़ मृदा, दूसरा है काली मृदा, तीसरा ऑप्शन है लाल मृदा, चौथा ऑप्शन है लेटराइट मृदा। तो आपको पता है कि जब से ज़्यादा जो है नमी को रोकने वाली मृदा कौन है? काली मृदा जो है ये सिंचाई की कम आवश्यकता होती है क्योंकि इसमें नमी की मात्रा रुकी रहती है। व्याख्या देख लेते हैं। काली मृदा में जी तीव्र जल धारण क्षमता पाई जाती है, अतः इसमें सिंचाई की कम आवश्यकता होती है। यह मिट्टी भीगने पर चिपचिपी हो जाती है तथा सूखने पर आकुंचित और दरार युक्त हो जाती है। इसी कारण इसको सतह जुताई वाली मिट्टी भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि मिट्टी मीठे पानी की कल्पसर परियोजना अवस्थित है। पहला ऑप्शन है गुजरात में, दूसरा है हरियाणा में, तीसरा ऑप्शन है महाराष्ट्र, चौथा ऑप्शन है राजस्थान। सही उत्तर क्या है? सही उत्तर है गुजरात में स्थित है।
अगला प्रश्न है कि रूर बेसिन प्रसिद्ध औद्योगिक क्षेत्र है। पहला ऑप्शन है चीन का, दूसरा है जर्मनी का, तीसरा है जापान का, चौथा ऑप्शन है आपका यूनाइटेड किंगडम का। तो रूर बेसिन जो है वो कहाँ का प्रसिद्ध क्षेत्र है? ये जर्मनी का है। जर्मनी में रूर जर्मनी में प्रवाहित होने वाली नदी है, इसके नदी घाटी में कोयला खनन उद्योग स्थित है। अगला प्रश्न है कि भूमध्य रेखा पर अवस्थित जो देश हैं उनको बताना है। तो ब्रुनई है ऑप्शन, कोलंबिया है, केनिया है, वेनेजुएला है। इसमें मल्टीपल आंसर सही होंगे तो आप देखेंगे कि जो भूमध्य रेखा पर स्थित जो सही क्रम है वो कोलंबिया स्थित है और केनिया, ठीक है। तो ये दो देश जो है निम्न दिए गए देशों में स्थित है भूमध्य रेखा पर। तो सही उत्तर होगा बी और सी। स्थल एवं जल पर विषुवत रेखा तेरह देशों से होकर गुजरती है, इसमें कोलंबिया और केनिया भी शामिल है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से पूर्वी द्वीप समूह का कौन सा द्वीप तीन देशों में विभाजित है? पहला ऑप्शन है बोर्नियो, दूसरा है सेलेबीज, तीसरा है न्यू गिनी, चौथा है तिमोर। सही उत्तर क्या होगा? बोर्नियो। व्याख्या देख लेते हैं तो बोर्नियो विश्व का तीसरा सबसे बड़ा द्वीप है। ऑस्ट्रेलिया के उत्तर में स्थित यह द्वीप राजनीतिक रूप से तीन देशों यानी इंडोनेशिया, मलेशिया और ब्रुनई में। अगला प्रश्न है कि भारत के किस प्रांत में सर्वप्रथम साम्यवादी सरकार की स्थापना हुई थी? पहला ऑप्शन है तमिलनाडु, दूसरा है आंध्र प्रदेश, तीसरा ऑप्शन है केरल, चौथा ऑप्शन है पश्चिम बंगाल। सही उत्तर क्या होगा? केरल में हुई थी सर्वप्रथम साम्यवादी सरकार की स्थापना। व्याख्या देखते हैं उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में केरल में भारत के प्रथम साम्यवादी सरकार की स्थापना हुई थी। यह ई एम एस नंबूदरीपाद के नेतृत्व में स्थापित हुई थी। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन एक रिट न्यायालय में कार्रवाई लंबित होने की दशा में लागू की जाती है? पहला ऑप्शन है परमादेश, दूसरा है उत्प्रेषण, तीसरा है प्रतिषेध जिसे प्रोहिबिशन कहते हैं, अधिकार पुक्षा चौथा ऑप्शन है। सही ऑप्शन जो है इसमें क्या होगा? ये है प्रतिषेध। तो प्रतिषेध जो है कार्रवाई लंबित होने की दिशा में एक रिट है जो कि न्यायालय में कार्रवाई लंबित होने की दिशा में लागू की जाती है। व्याख्या देखते हैं तो प्रतिषेध जो है रिट न्यायालय में कार्रवाई लंबित होने की दशा में लागू की जाती है। उत्प्रेषण जो है न्यायालय की कार्रवाई के पश्चात की। प्रश्न है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द जोड़ा गया था। पहला ऑप्शन है पच्चीसवें संशोधन द्वारा, दूसरा है बयालीसवें संशोधन द्वारा, तीसरा ऑप्शन है चौवालीसवें संशोधन द्वारा, चौथा ऑप्शन है बावनवें संशोधन द्वारा। सही उत्तर इसमें क्या होगा? तो बयालीसवें संशोधन द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर में जो है पंथ निरपेक्ष शब्द को जोड़ा गया था। इसके अलावा इसमें समाजवादी और अखंडा शब्द भी जोड़े गए थे। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस समिति में राज्यसभा का प्रतिनिधित्व नहीं होता है? पहला ऑप्शन है लोक लेखा समिति, दूसरा ऑप्शन है सार्वजनिक उपक्रम की समिति, तीसरा ऑप्शन है आकलन समिति, चौथा ऑप्शन है सरकार की आश्वासन समिति। सही उत्तर क्या होगा? प्राकलन समिति।
अगला प्रश्न है कि पंचायतों और नगर पालिकाओं के संबंध में भारतीय संविधान में किस वर्ष प्रावधान किया गया? पहला ऑप्शन है 1991, दूसरा है 1995, तीसरा ऑप्शन है 2000 में, चौथा ऑप्शन है 1993 में। सही उत्तर क्या है? 1993 में जो है पंचायतों और नगर पालिकाओं के संबंध में भारतीय संविधान में प्रावधान किया गया। पंचायतों एवं नगर पालिकाओं के संबंध में भारतीय संविधान के क्रमशः तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा भाग नौ भाग नौ का को जोड़कर उन्नीस सौ तिरानवे में प्रावधान लागू किए गए। अगला प्रश्न है कि ध्यानाकर्षण सूचना के प्रावधान ने निम्नलिखित में से किसके क्षेत्र को सीमित किया है? पहला है अल्पावधि चर्चा, दूसरा है ऑप्शन प्रश्नकाल, तीसरा ऑप्शन है स्थगन प्रस्ताव, चौथा है शून्यकाल। सही उत्तर क्या होगा? स्थगन प्रस्ताव। व्याख्या देख लेते हैं तो ध्यानाकर्षण की संकल्पना भारत की देन है। इसके अंतर्गत सदस्य अवलंबनीय लोक महत्व के विषय का प्रश्न उठाते हैं। ध्यानाकर्षण प्रस्ताव से स्थगन प्रस्ताव भी प्रभावित हुआ है। अगला प्रश्न है कि सूची एक को सूची दो से मिलान करना है। तो आप इसमें देखेंगे कि अनुच्छेद चौदह जो है ये संबंधित है समानता के अधिकार से। फिर आप देखेंगे अनुच्छेद छत्तीस जो है ये आपका संबंधित है नीति निर्देशक तत्वों से। फिर अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ जो है आपका संबंधित है संशोधन प्रक्रिया से। अनुच्छेद चौहत्तर जो है संबंधित है मंत्री परिषद से। तो ये आपका सही मिलान हो जाएगा। व्याख्या देख लेते हैं एक बार। समानता का अधिकार आप देख रहे हैं कि अनुच्छेद चौदह संबंधित है समानता के अधिकार से, अनुच्छेद छत्तीस जो है नीति निर्देशक तत्व संबंधित, अनुच्छेद चौहत्तर मंत्रिपरिषद से, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ संशोधन प्रक्रिया से। अगला प्रश्न है कि निम्न राज्यों का सृजन 1960 के बाद हुआ था, इन्हें इनके गठन के आरोही क्रम कालानुक्रम से व्यवस्थित करना है। ठीक है, तो आप इसको सजाने का प्रयास करेंगे तो आप देखेंगे कि सबसे पहले नागालैंड का हुआ, फिर इसके बाद हरियाणा का हुआ, फिर इसके बाद मेघालय का हुआ और अंत में सिक्किम का हुआ। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा। तो व्याख्या देख लेते हैं। तो एक बार हरियाणा राज्य का गठन जो था ये उन्नीस सौ छियासठ में हुआ, नागालैंड राज्य का गठन जो था ये उन्नीस सौ तिरसठ में हुआ, सिक्किम राज्य का गठन उन्नीस सौ पचहत्तर में हुआ, मेघालय राज्य का गठन उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ। अगला प्रश्न है कि प्रोटम स्पीकर का कर्तव्य होता है। पहला है कि स्पीकर की अनुपस्थिति में सदन की कार्रवाई का संचालन करना, दूसरा है सदस्यों को शपथ दिलाना, तीसरा है ऑप्शन स्थानापन्न रूप से स्पीकर का कार्य करना जबकि स्पीकर के चुनाव की संभावना ना हो, चौथा है कि केवल सदस्यों के चयन प्रमाण पत्रों को चेक करना कि ये सही है। सही उत्तर इसमें क्या होगा? सदस्यों को शपथ दिलाने का काम होता है। अगला प्रश्न है निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। भारतवर्ष में फसल बीमा योजना उन्नीस सौ पचासी में प्रारंभ की गई, बात सही है। उत्तर प्रदेश में शस्य जलवायु क्षेत्रों की कुल नौ संख्या नौ है, ये भी बात सही है। काम के बदले अनाज कार्यक्रम उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में प्रारंभ किया गया था, ये भी सही है। नीली क्रांति का संबंध सरसों उत्पादन से है, ये बात सही नहीं है। नीली क्रांति का संबंध है मत्स्य उत्पादन से। ठीक है, तो सही उत्तर जो है आपका ए बी सी होगा। व्याख्या देख लेते हैं। नीली क्रांति का संबंध मत्स्य पालन से है। भारत में फसल बीमा योजना की शुरुआत उन्नीस सौ पचासी में हुई थी। उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में काम के बदले अनाज कार्यक्रम का प्रारंभ हुआ था। उत्तर प्रदेश में शस्य जलवायु क्षेत्रों की संख्या कितनी है? नौ।
अगला प्रश्न है कि यदि प्राथमिक घाटे में ब्याज भुगतान को सम्मिलित कर लिया जाए तो यह बराबर होता है, पहला है बजट घाटे के, दूसरा है राजकोषीय घाटे के, तीसरा है घाटे की वित्त व्यवस्था से, चौथा है आगम घाटे से। सही उत्तर क्या होगा? राजकोषीय घाटे के। तो राजकोषीय घाटा जो है ये आपका बराबर होता है प्राथमिक घाटा प्लस ब्याज भुगतान को मिला दिया जाए, प्राथमिक घाटे और ब्याज भुगतान को मिला दिया जाए तो ये होता है राजकोषीय घाटा। उल्लेखनीय है कि प्राथमिक घाटे की अवधारणा तत्कालीन प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह द्वारा दी गई थी। अगला प्रश्न देखते हैं, राष्ट्रीय नवीकरणीय नवीकरणीय फंड का गठन निम्न में से किस उद्देश्य से किया गया था? पहला है सेवा मुक्त होने वाले कर्मचारियों को पेंशन का प्रावधान करने हेतु, दूसरा है सामाजिक सुरक्षा हेतु, तीसरा है ऑप्शन ग्रामीण पुनर्निर्माण हेतु, चौथा ऑप्शन है उद्योगों की पुनः संरचना आधुनिकीकरण हेतु। सही उत्तर क्या हो जाएगा? सामाजिक सुरक्षा हेतु। अगला प्रश्न है कि भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा सीआरआर में वृद्धि से क्या तात्पर्य है आपका? पहला ऑप्शन है सरकार के ऋण में कमी आती है, दूसरा ऑप्शन है अर्थव्यवस्था में मौद्रिक तरलता में कमी आती है, तीसरा है देश में अधिक विदेशी प्रत्यक्ष पूंजी निवेश आता है, चौथा ऑप्शन है वांछित क्षेत्रों में ऋण प्रवाह बढ़ता है। सही उत्तर क्या होगा? अर्थव्यवस्था में मौद्रिक तरलता में कमी आती है। आपका सही उत्तर बी हो जाएगा। व्याख्या देख लेते हैं। अनुसूचित बैंकों को अपनी जमाओं का निश्चित प्रतिशत भारतीय रिजर्व बैंक के पास रखना पड़ता है। इसे सीआरआर कहते हैं, इंग्लिश में इसे कैश रिजर्व रेशियो भी कहते हैं। सीआरआर की वृद्धि से बैंकों की साख सृजन क्षमता कम हो जाती है। अगला प्रश्न है कि विशेष आर्थिक क्षेत्र यानी सेज के अधिनियम प्रभावी हुआ था, कब हुआ था? पहला ऑप्शन 2004 में, दूसरा है 2005 में, तीसरा ऑप्शन है 2006 में, चौथा ऑप्शन है 2007 में। सही उत्तर क्या होगा? 2006 में प्रभावी हुआ था। विशेष आर्थिक क्षेत्र सेज अधिनियम जो था ये 2005 में है, लेकिन 10 फरवरी 2006 से प्रभावी हुआ था। इस अधिनियम को संसद द्वारा पारित किया गया था। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी संस्था जो है कृषि और संबंधित क्षेत्रों को सर्वाधिक साख प्रदान करती है? पहला ऑप्शन है सहकारी बैंक, दूसरा है क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, तीसरा ऑप्शन है वाणिज्यिक बैंक, चौथा ऑप्शन है संयुक्त रूप से सहकारी तथा ग्रामीण क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक। सही उत्तर इसमें क्या हो जाएगा? वाणिज्यिक बैंक जो है ये आपका कृषि और संबंधित क्षेत्रों में सर्वाधिक साख प्रदान करती है। वाणिज्यिक बैंक कृषि और संबंधित क्षेत्रों में सर्वाधिक साख प्रदान करती हैं। किसने भारत में पहली बार व्यय कर लगाने का सुझाव दिया था? पहला ऑप्शन है कॉलेस्की ने, दूसरा है कोल्डॉर ने, तीसरा ऑप्शन है आरजे चेलैया ने, चौथा ऑप्शन है गौतम माथुर ने। तो व्यय कर से संबंधित सुझाव किसने दिया था? सही उत्तर होगा कॉल्डॉर ने।
अगला प्रश्न है कि आरबीआई का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? पहला ऑप्शन है दिल्ली, दूसरा है कोलकाता, तीसरा ऑप्शन है मुंबई, चौथा ऑप्शन है चेन्नई। सही उत्तर क्या है? मुंबई में स्थित है आरबीआई का। अगला प्रश्न है कि एक ऐसे क्षेत्र जहाँ वार्षिक वर्षा 200 सेंटीमीटर से अधिक होती है और ढलाव पहाड़ी क्षेत्र है, स्थल है, किस खेती अभिष्ट होगी, किस खेती के लिए आइडियल होगी ऐसा स्थान? पहला है सन, दूसरा है कपास, तीसरा है ऑप्शन चाय, चौथा है मक्का। सही उत्तर क्या होगा? चाय की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त स्थिति है। तो चाय की खेती के लिए 150 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर तक की वार्षिक वर्षा तथा ढलाव युक्त पहाड़ी आदर्श स्थितियां परिस्थितियां होती हैं। अगला प्रश्न है कि वायुमंडल हमारे ऊपर बहुत अधिक दबाव डालता है परंतु हम इसका अनुभव नहीं करते हैं, क्योंकि क्या कारण है? पहला ऑप्शन है हमारा रक्त वायुमंडल के दबाव से कुछ अधिक दबाव डालता है, दूसरा है कि हम इसके अभ्यस्त हैं, तीसरा है कि हमारी हड्डियां काफ़ी मजबूत हैं और इसका दबाव को सहन कर सकती हैं, चौथा ऑप्शन है कि हमारे सर का सतही क्षेत्रफल बहुत छोटा है। तो सही उत्तर क्या होगा कि हमारा रक्त जो है वायुमंडल के दबाव से कुछ अधिक दबाव डालता है, इसलिए वायुमंडल द्वारा डाले गए दबाव को हमारा शरीर सहन कर ले। तो व्याख्या देख लेते हैं। वायुमंडल हमारे ऊपर प्रत्येक दिशा में दबाव डालता है परंतु हम इस दबाव का अनुभव नहीं करते हैं क्योंकि हमारा रक्तचाप इस बाह्य दबाव को संतुलित कर लेता है, परंतु हम जल के अंदर बाह्य दबाव का अनुभव करते हैं क्योंकि जल के बाह्य दबाव हमारे सामान्य रक्तचाप से अधिक होता है। अगला प्रश्न है कि कथन और कारण का है। कथन है कि यदि फ्रीजर पर बर्फ इकट्ठी होती है तो रेफ्रिजरेटर में शीतलन बुरी तरह प्रभावित हो जाता है। कारण यह है कि बर्फ एक दुर्बल चालक है। सही उत्तर आप उसमें देखेंगे तो कथन भी सही है और कारण भी सही है और कारण कथन की सही व्याख्या भी कर रहा है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर ए होगा। बर्फ एक दुर्बल चालक है, तब फ्रीज के अंदर इकट्ठा हो जाने पर उसकी कार्यक्षमता और शीतलन का प्रतिकूल प्रभाव रूप से प्रतिकूल रूप से प्रभावित। अगला प्रश्न है कि एक टेलीविजन में दूरस्थ नियंत्रण के लिए किस प्रकार के वैद्युत चुंबकीय विकिरण का उपयोग किया जाता है? पहला ऑप्शन है अवरक्त, दूसरा है पराबैंगनी, तीसरा ऑप्शन है दृश्य, चौथा है उपरोक्त में से कोई नहीं। सही उत्तर इसमें क्या होगा? अवरक्त जो है इसका सही उत्तर होगा। रिमोट कंट्रोल द्वारा टेलीविजन सेट को सिग्नल संप्रेषित करने के लिए मुख्यतः अवरक्त किरणों का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, दूरदृष्टि दोष वाले व्यक्ति के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? पहला ऑप्शन है व्यक्ति दूर के पिंडों को स्पष्टता देख सकता है, दूसरा है कि लेंस का नव्यांतर अधिक होता है, तीसरा है कि निकट के पिंडों का प्रतिबिंब रेटिना के पीछे फोकस होता है, चौथा ऑप्शन है कि इस दोष को ठीक करने के लिए अवतल लेंस का उपयोग किया जाता है। सही उत्तर क्या होगा? इस दोष को ठीक करने के लिए अवतल लेंस का उपयोग किया जाता है। दूरदृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति को निकट की वस्तुओं पर दृष्टि संकेंद्रित करने में परेशानी होती है। यह दोष मुख्यतः आंख की पुतली के अधिक छोटा होने के कारण या कॉर्निया के अधिक समतल होने के कारण होता है। इस दोष को दूर करने के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है।
अगला प्रश्न है कि डॉक्टर द्वारा मरीजों के उदर के अंदर का परीक्षण एंडोस्कोप द्वारा किया जाता है, जो निम्न में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो एंडोस्कोप का सिद्धांत बताना है। पहला ऑप्शन है प्रकाश के परावर्तन पर, दूसरा है प्रकाश के विसर्जन पर, तीसरा है प्रकाश के सकल आंतरिक परावर्तन पर, चौथा ऑप्शन है प्रकाश के अपवर्तन पर। सही उत्तर क्या होगा? प्रकाश के सकल आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर काम करता है एंडोस्कोप। व्याख्या देखते हैं तो एंडोस्कोपी एक चिकित्सीय प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति के आंतरिक अंगों का परीक्षण एंडोस्कोप द्वारा किया जाता है। एंडोस्कोप के में मुख्यतः फाइबर ऑप्टिकल तकनीक का प्रयोग किया जाता है। ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करते हैं। अगला प्रश्न है कि मीथेन जिसके वायुमंडल में उपस्थित है वो है, पहला ऑप्शन है चंद्रमा, दूसरा है सूर्य, तीसरा ऑप्शन है बृहस्पति, चौथा है मंगल। सही उत्तर क्या है? मीथेन जो है ये मंगल पर वायुमंडल में। अगला प्रश्न है कि हाइड्रोजन बम निम्न में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है? पहला ऑप्शन है नियंत्रित संगलन अभिक्रिया, दूसरा ऑप्शन है अनियंत्रित संगलन अभिक्रिया, तीसरा है नियंत्रित विखंडन अभिक्रिया, चौथा ऑप्शन है अनियंत्रित विखंडन अभिक्रिया। सही उत्तर इसका क्या होगा? अनियंत्रित संगलन अभिक्रिया के सिद्धांत पर। तो हाइड्रोजन बम जो है अनियंत्रित संगलन अभिक्रिया के सिद्धांत पर आधारित है, जबकि परमाणु बम जो है ये अनियंत्रित विखंडन अभिक्रिया पर आधारित होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से किस उद्योग में अभ्रक कच्चे माल के रूप में प्रयोग होता है? पहला है लोहा और इस्पात में, दूसरा है खिलौने में, तीसरा है ग्लास और कुमारी में, चौथा है वैद्युत में। सही उत्तर क्या होगा? वैद्युत उपकरणों के उद्योग में अभ्रक जो है कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होता है। अभ्रक की परावैद्युतिक शक्ति और रासायनिक स्थिरता अधिक होती है, इसे कैपेसिटर अधिक तथा अधिक वोल्टेज के वैद्युत उपकरण के लिए इंसुलेटर के निर्माण में प्रयोग किया जाता है। सूची एक को सूची दो से मिलान करना है तो प्राकृतिक रूप में प्राप्त पदार्थ हैं, दूसरा उपस्थित तत्व हैं। तो आप देखेंगे हीरा जो है कार्बन से संबंधित है, संगमरमर में होता है कैल्शियम, रेत संबंधित है सिलिकॉन से और रूबी है एल्युमिनियम से संबंधित। सही उत्तर आपका ये हो जाएगा। व्याख्या एक बार देख लेते हैं। तो हीरा जो है कार्बन के लिए है, संगमरमर कैल्शियम, रेत जो है सिलिकॉन और रूबी एल्युमिनियम से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित यौगिकों में से कौन एक शांतिकारक औषधि के रूप में प्रयुक्त होता है? पहला पोटेशियम ब्रोमाइड, दूसरा है कैल्शियम क्लोराइड, तीसरा है एथिल अल्कोहल, चौथा है फास्फोरस ट्राइक्लोराइड। तो इसमें सही ऑप्शन क्या होगा? सही होगा पोटेशियम ब्रोमाइड जो है ये इसका प्रयोग एक शांतिकारक औषधि के रूप में भी किया जाता है। पोटेशियम ब्रोमाइड एक शांतिकारक औषधि है, इसका प्रयोग मिर्गी रोगी के उपचार में भी किया जाता है। अगला प्रश्न है कि फोटोग्राफी में प्रयुक्त होने वाले हाइपोविलियन जलीय विलयन है। पहला ऑप्शन है सोडियम थायोसल्फेट का, दूसरा सोडियम टेट्राथायोनेट का, तीसरा है ऑप्शन सोडियम सल्फेट का, चौथा ऑप्शन है अमोनिया पर सल्फेट का। ठीक ठीक है, सही उत्तर इसका क्या होगा? सोडियम थायोसल्फेट का है। सोडियम थायोसल्फेट के जलीय विलयन का हाइपो कहा जाता है, इसका प्रयोग फोटोग्राफी में किया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित सिल्वर लवणों में किसका किसको कृत्रिम वर्षा उत्पन्न करने में के लिए प्रयुक्त किया जाता है? पहला ऑप्शन है सिल्वर क्लोराइड, दूसरा है सिल्वर ब्रोमाइड, तीसरा है सिल्वर नाइट्रेट, चौथा ऑप्शन है सिल्वर आयोडाइड। सही उत्तर क्या होगा? सिल्वर आयोडाइड जो होगा वो सही उत्तर होगा। इसका प्रयोग होता है कृत्रिम वर्षा के लिए। कृत्रिम वर्षा उत्पन्न करने के लिए मुख्यतः सिल्वर आयोडाइड या ठोस कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग करते हैं। ये बादलों के संघनन में सहायक होता है।
सूक्ष्म जीवी जो बीटी कपास के उत्पादन से संबंधित है वो है क्या है बताना है। पहला ऑप्शन है फफूंद, दूसरा है जीवाणु, तीसरा है नीलहरी शैवाल, चौथा है विषाणु। सही उत्तर इसका क्या होगा? बीटी कपास के उत्पादन संबंधित सूक्ष्म जीव क्या है? ये जीवाणु है। बीटी का मतलब क्या है? बैसिलस थुरिंजिएंसिस। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित फलीदार पौधों में से कौन पेट्रोपादप भी है? पहला ऑप्शन है अरहर, दूसरा है मटर, तीसरा ऑप्शन है चना, चौथा ऑप्शन है करेंज। सही उत्तर क्या हो जाएगा? करेंज जो है ये एक पेट्रो उत्पादक पादप भी है। करंज के बीजों से पेनगोमिया तेल प्राप्त होता है जो कि बायोडीजल का एक स्रोत है। अगला प्रश्न है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है, तो एक तरफ व्याधि दी है, दूसरी तरफ कारण दिए हैं, तो इसको सुमेलित करेंगे तो आप देखेंगे मेरास्मस जो है ये रोग होता है प्रोटीन की कमी से, क्वार्चिकोर जो है दीर्घकालीन उपवास से होता है, टीबी जो है ये आपका जीवाणु संक्रमण से होता है और हेपेटाइटिस बी जो है विषाणु संक्रमण से होता है। सही उत्तर ये आपका सही होगा। ठीक है, तो इसकी थोड़ी सी व्याख्या एक बार मिलान देख लेते हैं। तो मेरास्मस जो है ये प्रोटीन अल्पता से कमी से होता है, क्वार्चिकोर जो है दीर्घकालीन उपवास से होता है, टीबी जो है जीवाणु संक्रमण से होता है, हेपेटाइटिस बी विषाणु संक्रमण से होता है। प्रोटीन के पाचन में सहायक एंजाइम जो है पहला ऑप्शन है यूरिएज, दूसरा है सल्फेटेज, तीसरा है ट्रिप्सिन, चौथा है प्रोटीएज। सही उत्तर क्या है? ट्रिप्सिन जो होता है ये प्रोटीन के पाचन में सहायक एंजाइम है। ट्रिप्सिन एक एंजाइम है जो प्रोटीन के पाचन में सहायक होता है। एंजाइम प्रोटीन की बेसिक एमिनो एसिड में विखंडित कर देता है। अगला प्रश्न है कि मांसपेशियों में निम्नलिखित में से किसके एकत्र होने से थकान होती है? पहला है लैक्टिक अम्ल, दूसरा है बेंजोइक अम्ल, तीसरा ऑप्शन है पायरुविक अम्ल, चौथा है यूरिक अम्ल। सही उत्तर क्या है? लैक्टिक अम्ल के। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सा एक पदार्थ जो समूह में बहुतायत से प्राप्त होता है और एक विशिष्ट कमी या व्याधि में दिया जाता है? पहला ऑप्शन है लोहा, दो, लौह, दूसरा है विटामिन ए, तीसरा ऑप्शन है फ्लोरीन, चौथा है आयोडीन। सही उत्तर क्या है? सही उत्तर होगा आपका आयोडीन। आयोडीन की कमी से घेंघा रोग होता है जिसमें थायराइड ग्रंथि में सूजन आ जाती है। समुद्री जल में प्रचुर मात्रा में आयोडीन पाया जाता है। अगला प्रश्न है कि उन देशों में जहां के लोग मुख्यतः खाद्यान्न पॉलिश किया हुआ चावल लो है, वहां लोग पीड़ित हैं किस प्रकार की बीमारी से? पहला ऑप्शन है चर्मग्रा पेलेग्रा से, दूसरा ऑप्शन है बेरी बेरी से, तीसरा है स्कर्वी से, चौथा ऑप्शन है ऑस्टोमेलेशिया से। सही उत्तर क्या है? ऐसे लोग जो हैं जो ज़्यादा मुख्य पदार्थ जो है पॉलिश किया हुआ चावल खाते हैं वो बेरी बेरी रोग से पीड़ित होते हैं। पॉलिश किए हुए चावल में विटामिन बी वन यानी थायमिन की कमी होती है। चावल के प्रमुखता सेवन करने वाले थायमिन की कमी हो जाने के कारण बेरी बेरी रोग। अगला प्रश्न है कि एक अंतरिक्ष यान जो चक्कर लगा रहा है से एक सेब छोड़ा जाता है तो वह सेब आपको स्थिति बतानी है। पहला है कि पृथ्वी की ओर गिरेगा, दूसरा है कम गति से गतिमान हो गतिमान हो जाएगा, तीसरा है कि अंतरिक्ष यान के साथ साथ उसी गति से गतिमान होगा, चौथा है कि उस अधिक गति से गतिमान होगा। सही उत्तर क्या होगा कि वो अंतरिक्ष यान के साथ साथ उसी गति से गतिमान होगा।
एक अंतरिक्ष में गुरुत्वाकर्षण बल शून्य होता है, अंतरिक्ष यान से गिरा सेब यान के साथ साथ उसी गति से गतिमान रहेगा। अगला प्रश्न देखते हैं तो कंप्यूटर वायरस क्या होता है? कंप्यूटर वायरस जो होता है ये फफूंद, बैक्टीरिया, आईसी या सॉफ्टवेयर प्रोग्राम। तो ये कंप्यूटर वायरस क्या होता है? एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, सॉल्क टीका जो है निम्नलिखित में से किस व्याधि से संबंधित है? पहला ऑप्शन है चेचक, दूसरा है टेटनस, तीसरा ऑप्शन है टीबी, चौथा ऑप्शन है पोलियो। सही उत्तर क्या होगा? पोलियो से संबंधित है सॉल्क टीका। विविधता के ह्रास के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है। पहला ऑप्शन है अनुवांशिक आत्मसातकरण, दूसरा है परभक्षियों का नियंत्रण, तीसरा है प्राकृतिक वास का विनाश, चौथा है कीट नियंत्रण। सही उत्तर इसका क्या होगा कि जैव विविधता के ह्रास के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है? प्राकृतिक वास का विनाश हो जाना। प्राकृतिक संसाधनों का दोहन जो की अतिशय नगरीकरण एवं तीव्र औद्योगिकरण उत्पादन का प्रतिफल है, जैव विविधता के ह्रास के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है। अगला प्रश्न है कि धूरिया लोक नृत्य है। पहला ऑप्शन है अवध का, दूसरा है बुंदेलखंड का, तीसरा ऑप्शन है पूर्वांचल का, चौथा है रुहेलखंड का। सही उत्तर क्या होगा? बुंदेलखंड का जो है नृत्य है धूरिया लोक नृत्य। धूरिया लोक नृत्य का जो है बुंदेलखंड का लोक नृत्य है। कुम्हार जाति द्वारा किए जाने वाले इस नृत्य में नर्तक स्त्री का भेष बनाकर नृत्य प्रदर्शन करते हैं। दीपावली नृत्य, पाईडंडा नृत्य, शैश नृत्य, कार्तिक नृत्य, देवी नृत्य भी बुंदेलखंड के ही विभिन्न समुदायों में प्रचलित अन्य नृत्य हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है बताना है। पहला है आला बुंदेलखंड, दूसरा बिरहा पूर्वांचल, तीसरा है चैती रुहेलखंड, चौथा ऑप्शन है कजरी अवध। तो सही तो सुमेलित नहीं है वो चैती रुहेलखंड जो है सुमेलित नहीं है, जबकि आला बुंदेलखंड का है, बिरहा पूर्वांचल से संबंधित है, कजरी अवध से संबंधित है। व्याख्या देखेंगे तो चैती जो है चैत मास में गाया जाने वाला पूर्वी उत्तर प्रदेश का एक प्रमुख लोकगीत है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य नहीं है? पहला ऑप्शन है चरकुला, दूसरा है दादरा, तीसरा है कर्मा, चौथा ऑप्शन है मुरिया। सही उत्तर क्या होगा? लोक नृत्य नहीं है, मुरिया जो है नहीं है, जबकि चरकुला, दादरा और कर्मा जो है ये आपके उत्तर प्रदेश के लोक नृत्य हैं। मुरिया जो है ये मध्य। अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना लागू की गई थी। पहला ऑप्शन है 1970 में, दूसरा है 1975 में, तीसरा है 1990 में, चौथा ऑप्शन है उन्नीस सौ बयानवे में। सही उत्तर क्या है? 1992 में यानी उन्नीस सौ बयानवे में किसान बही योजना लागू की गई थी। अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश में प्रथम जैव औद्योगिक पार्क स्थापित किया गया। पहला ऑप्शन है लखनऊ में, दूसरा है नोएडा में, तीसरा है आगरा में, चौथा ऑप्शन है कानपुर में। सही उत्तर क्या होगा इसका? जैव प्रौद्योगिक पार्क लखनऊ में स्थापित किया गया। अगला प्रश्न है कि सूची एक को सूची दो से मिलान करना है, तो किशन महाराज जो हैं आपके संबंधित हैं तबला वादक से। इसके बाद आप देखेंगे हरिप्रसाद चौरसिया जो हैं संबंधित हैं बांसुरी से, बांसुरी वादन करते हैं। इसके बाद आपके पंडित तो गोपाल मिश्र जो हैं ये संबंधित है सारंगी से, और कुकदक सिंह जो हैं ये संबंधित है पखावज से। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? दो चार एक तीन।
मिलान देख लेते हैं, किशन महाराज देखते हैं आपकी तबला वादक हैं, हरिप्रसाद चौरसिया जो हैं बांसुरी वादक हैं, पंडित गोपाल मिश्र जो हैं बांस सारंगी वादक और कुदल सिंह जो है पखावज वादन से संबंधित हैं। अगला प्रश्न है कि मध्याह्न भोजन योजना हेतु किसके द्वारा प्रबंध एवं वित्तीय व्यवस्था की जाती है? पहला ऑप्शन है राज्य सरकारों के खाद्य एवं रसद विभाग द्वारा, दूसरा ऑप्शन है उपभोक्ता मामले एवं कल्याण विभाग द्वारा, तीसरा है कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय द्वारा, चौथा ऑप्शन है मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा। सही उत्तर क्या है? मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा।